हलो फ्रेंज, बेलकम बेक उन रेपलिक स्थनोग राफी, रामधारी फर्स्ट बुक की फर्स्ट विक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकिंड बाद सबापती महुद्य मैं रच्छा मंतराले की मांगो का समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हुँ, वर्तमान घटनाओं से पता चलता है की संचार का हर देश अपनी सुरक्छा के बारे में चिंतित है और उसके लिए हर प्रियत्न कर रहा है इस द्रश्टी से अन्य देशों की तरह हमारे देश में भी रच्छा मंतराले का महत्व है मुझे इस बात की खुशी है की जहां अन्य मंतराले की उनके पिछले साल के कामों के बारे में काफी आलोचना हुई है वहां इस मंतराले की कम आलोचना हुई है इससे पता चलता है की इस मंतराले ने पिछले साल अच्छा काम किया है मोटे तोर पर किसी भी देश की सुरक्षा नीती का लक्षे यह होता है की दूसरे देशों खास तोर से परोसी देशों के साथ मित्रता के संबंद इस्थापित हो और हम एक दूसरे के मामलों में हस्तक छेप ने करें लेकिन उसके साथ यह भी जरूरी होता है की हम अपने देश की सीमाओं और अखंडता की रच्छा करें इसलिए हमारे देश का यह करतव्य हो जाता है की हम अपने परोसियों के कार्यों पर पूरी नजर रखें क्योंकि आज तक हमारे देश पर जो संकट आए वे हमारे परोसियों से आए हैं 1965 में पाकिस्तान के साथ जो लडाई हुई और उसके बार ताशकंद में जो समझोता हुआ वहें सिर्फ कागज पर ही रहा पाकिस्तान ने उस पर कोई अमल नहीं किया इस द्रश्टी से बहुत जरूरी है कि हम अपने देश की सुरक्षा की हल तरह से वेवस्था करें हमारा उदेश्य दूसरों पर आक्रमन करना नहीं है लेकिन यदि हम पर कोई आक्रमन करें तो हम में इतनी शक्ती अवश्य होनी चाहिए कि हम उसका डटकर सामना कर सकें आप जानते हैं कि पिछले दिनों पाकिस्तान को अमेरिका और चील से काफी मदद मिली है रक्षा मंतराले की रिपोर्ट में भी कहा गया है कि पिछले साल अमेरिका ने पाकिस्तान को पंद्रा सो करोड रुपे की फोजी सहायता दी है आप जहां हम फोजी सामान के लिए अपने कारखानों की मदद से अपनी शक्ती बढ़ाने का प्रियत्न कर रहे है वहां पाकिस्तान संसार के देशों से फोजी सामान खरीद रहा है अपनी नीती के कारण वह सब देशों से लाब उठा रहा है मेरा सुझाव है कि हमको भी अपनी शक्ती बढ़ाने के लिए संसार के अन्य देशों से अधिक से अधिक फोजी सामान खरीदना चाहिए आज तिबबत की सीमा पर चीन की डेड़ लाथ फोज खड़ी है इस तो